नमस्कार, स्वागत है आपका Rajya Sabha TV में। मैं हूँ आपके साथ अमृता चौरसिया। आइए शुरुआत करते हैं मुख्य समाचारों के साथ। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने मंजूर की सोलहवीं लोकसभा भंग करने की सरकार की सिफारिश। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुलाकात कर सौंपा इस्तीफा। राष्ट्रपति ने प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद को नई सरकार के गठन तक कामकाज संभालने को कहा। सूरत के कॉम्प्लेक्स में भीषण आग से 18 की मौत, दूसरी मंजिल पर चल रहा था कोचिंग इंस्टीट्यूट। गुजरात के मुख्यमंत्री ने दिए जाँच के आदेश। मृतकों के परिजनों को चार चार लाख रुपए के मुआवजे का ऐलान। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हादसे पर जताया गहरा दुख, घायलों के जल्द स्वस्थ होने की कामना की। रक्षा क्षेत्र में डीआरडीओ की एक और बड़ी कामयाबी, पोखरण फायरिंग रेंज में 500 किलोग्राम के स्वदेशी गाइडेड बम का सफल परीक्षण, 30 किलोमीटर दूर से तय लक्ष्य पर सटीक निशाना। कश्मीर घाटी में सुरक्षा बलों को मिली बड़ी सफलता, पुलवामा में सेना ने खूंखार आतंकवादी जाकिर मूसा को एनकाउंटर में किया ढेर। आतंकी संगठन अलकायदा से जुड़े अंसार गजावत उल हिंद का चीफ था मूसा। ब्रिटेन की प्रधानमंत्री थेरेसा मे ने इस्तीफे की घोषणा की। सात जून को कंजर्वेटिव पार्टी के नेता के रूप में देंगी इस्तीफा। ब्रेग्जिट को लेकर अपने प्रदर्शन पर जताया अफसोस। लोकसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद से तय प्रक्रिया के तहत मोदी सरकार ने मौजूदा लोकसभा को भंग करने की सिफारिश कर दी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से मुलाकात कर अपना इस्तीफा सौंपा। नरेंद्र मोदी फिर से प्रधानमंत्री पद की शपथ लेने तक प्रधानमंत्री के तौर पर काम करते रहेंगे। मंत्रिमंडल की सिफारिश के बाद राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद वर्तमान लोकसभा भंग करेंगे। मौजूदा लोकसभा का कार्यकाल तीन जून को समाप्त हो रहा है। सत्रहवीं लोकसभा का गठन तीन जून से पहले किया जाना है और नए सदन के गठन की प्रक्रिया अगले कुछ दिनों में तब शुरू होगी जब तीनों चुनाव आयुक्त राष्ट्रपति से मिलेंगे और नवनिर्वाचित सदस्यों की सूची सौंपेंगे। इससे पहले केंद्रीय कैबिनेट की आज शाम बैठक हुई, जिसमें सोलहवीं लोकसभा भंग करने की सिफारिश को मंजूरी दी गई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में पहले मंत्रिमंडल और बाद में मंत्रिपरिषद की बैठक हुई। मंत्रियों ने प्रधानमंत्री मोदी का उन्हें देश की सेवा करने का मौका देने के लिए आभार जताया। कल एनडीए संसदीय बोर्ड की बैठक होगी और इस बैठक में नई सरकार के गठन को लेकर चर्चा हो सकती है।
सत्रहवीं लोकसभा के चुनाव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई में एनडीए को ऐतिहासिक जीत हासिल हुई है। नरेंद्र मोदी देश के पहले गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री बन गए हैं, जिन्होंने पूर्ण बहुमत के साथ एक बार फिर से सत्ता में वापसी की है। 2014 में प्रधानमंत्री बनने के बाद नरेंद्र मोदी ने सबका साथ, सबका विकास के मंत्र के साथ लोगों की खुशहाली और देश के विकास में वो जुटे थे। देश के साथ अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उन्होंने भारत का मान सम्मान बढ़ाया और उसी का नतीजा है कि बीजेपी ने न सिर्फ अपने बूते फिर लोकसभा में बहुमत हासिल किया, बल्कि सहयोगियों के साथ तीन सौ चौवन सीटों पर जीत दर्ज की। बीजेपी ने दिल्ली, राजस्थान, गुजरात, हरियाणा, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, त्रिपुरा और अरुणाचल प्रदेश की सभी सीटों पर जबरदस्त जीत दर्ज की है। दस राज्यों में बीजेपी ने सभी सीटों पर जीत हासिल की है और इसके अलावा बीजेपी ने कर्नाटक, पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश और बिहार में भी अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया है। तेलंगाना में भी बीजेपी ने चार सीटों पर जीत दर्ज की है, तो वहीं यूपीए गठबंधन महज नब्बे सीटों पर सिमट गया है, जबकि अन्य के खाते में अट्ठानबे सीटें गई हैं। यूपीए के सबसे बड़े दल कांग्रेस पार्टी को महज बावन सीटें मिली हैं। बीजेपी ने उत्तर प्रदेश में मायावती अखिलेश यादव के महागठबंधन का दाव भी नहीं चलने दिया और बिहार में जेडीयू के साथ मिलकर कांग्रेस और आरजेडी का सूपड़ा साफ कर दिया। वहीं महाराष्ट्र में कांग्रेस एनसीपी गठबंधन को भी करारी शिकस्त दी है। इससे पहले 2014 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी को अपने दम पर कुल दो सौ बयासी सीटें हासिल हुई थीं। तो 2019 के वर्डिक्ट के बाद जो तस्वीर सामने आई है वो आपके टीवी स्क्रीन पर इस प्रकार से है कि एनडीए तीन सौ चौवन, यूपीए नब्बे और अदर्स जो हैं वो अट्ठानबे पर। लोकसभा चुनाव में करारी शिकस्त का सामना करने वाली कांग्रेस इस बार कुल 18 राज्यों और केंद्र शासित क्षेत्रों में खाता भी नहीं खोल सकी। यूपी, बिहार, कर्नाटक और मध्य प्रदेश जैसे राज्यों में महज एक-एक सीटों से संतोष करना पड़ा। कांग्रेस आंध्र प्रदेश, हरियाणा, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, नागालैंड, मिजोरम, दिल्ली, सिक्किम, राजस्थान, चंडीगढ़, दादर एवं नागर हवेली, दमन एवं दीव, लक्षद्वीप में एक भी सीट नहीं जीत पाई। इन राज्यों में से हरियाणा में पिछली बार कांग्रेस को एक सीट जीतने में सफलता मिली थी। पार्टी ने केरल में सबसे अधिक चौदह सीटें जीती और इसके बाद पार्टी ने तमिलनाडु में आठ और पंजाब में भी आठ सीटें जीती। कांग्रेस सीटों की संख्या के लिहाज से दूसरे सबसे न्यूनतम स्थान पर पहुँच गई है। पिछले लोकसभा चुनाव में उसने चौवालीस सीटें जीती थीं और इस बार भी पार्टी दोहरे अंकों में ही सिमट गई।
सत्रहवीं लोकसभा चुनाव में भारी जीत के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह आज वरिष्ठ नेता लालकृष्ण आडवाणी के घर पहुँचे और उनसे पार्टी को मिली बड़ी जीत पर चर्चा की। लालकृष्ण आडवाणी से मुलाकात करने के बाद प्रधानमंत्री मोदी ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि आडवाणी जी से आज मुलाकात की। भाजपा की सफलता आज इसलिए संभव हो पाई है क्योंकि उनके जैसे महान लोगों ने दशकों तक पार्टी का निर्माण किया और लोगों को एक नई वैचारिकता प्रदान की। लाल कृष्ण आडवाणी से मिलने के बाद पीएम नरेंद्र मोदी वरिष्ठ नेता मुरली मनोहर जोशी से मिलने पहुँचे। उनके साथ भाजपा अध्यक्ष अमित शाह भी मौजूद थे। मुरली मनोहर जोशी की तारीफ करते हुए पीएम ने लिखा कि डॉक्टर मुरली मनोहर जोशी एक विद्वान और बुद्धिजीवी हैं। भारतीय शिक्षा को बेहतर बनाने की दिशा में उनका योगदान उल्लेखनीय है। उन्होंने हमेशा बीजेपी को मजबूत करने का काम किया है और मेरे सहित कई कार्यकर्ताओं का उत्साहवर्धन किया। आज सुबह उनसे मुलाकात की और उनका आशीर्वाद लिया। सत्रहवीं लोकसभा चुनाव के नतीजे सामने आ गए हैं और एक बार फिर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई में बीजेपी ने पूर्ण बहुमत हासिल कर लिया है। लेकिन सोलहवीं लोकसभा की तरह ही इस लोकसभा में भी विपक्ष के नेता का पद किसी विपक्षी दल को नहीं मिलने की उम्मीद है, क्योंकि सत्रहवीं लोकसभा में एक बार फिर किसी विपक्षी दल को नेता प्रतिपक्ष के लिए जरूरी पचपन सीटें हासिल नहीं हो पाई हैं।
संसदीय परंपरा में नेता विपक्ष का पद काफी अहम होता है। संसद के दोनों सदनों, लोकसभा, राज्यसभा के साथ ही विधानसभाओं में नेता प्रतिपक्ष सरकार के कामकाज पर नजर रखने वाले विपक्ष का चेहरा होता है। संविधान में नेता विपक्ष का प्रावधान है, जिसके मुताबिक सदन में विपक्ष का वो दल जिसके पास कुल निर्वाचित सदस्यों में से 10 फीसदी संख्या है, उसे ही नेता प्रतिपक्ष के नेता के तौर पर मान्यता मिलती है। सोलहवीं लोकसभा की तरह सत्रहवीं लोकसभा में भी किसी भी विपक्षी दल को नेता विपक्ष पद के लिए जरूरी 55 सीट हासिल नहीं हुई हैं। विपक्षी दलों में कांग्रेस ने सबसे ज्यादा बावन सीटें हासिल की हैं। ऐसे में लोकसभा में एक बार फिर नेता विपक्ष का पद खाली रह सकता है। लेकिन कुछ जानकारों का मानना है कि salary and allowance of leader of opposition in parliament act 1977 में कहीं भी लीडर ऑफ अपोजिशन के लिए 10 फीसदी सीट होने की अनिवार्यता नहीं है। इसी को आधार बनाकर कई बार सदन में सबसे बड़े विपक्षी दल को नेता विपक्ष का पद दिया गया।
सत्ता पक्ष की नीतियों की तर्कसंगत तरीके से आलोचना के साथ ही कई महत्वपूर्ण संवैधानिक पदों की नियुक्ति प्रक्रिया में प्रतिपक्ष के नेता का होना जरूरी होता है। विरोधी दल के नेता को वो सभी सुविधाएँ मिलती हैं जो एक कैबिनेट मंत्री को मिलती हैं। लेकिन ये पहली बार नहीं है कि लोकसभा में प्रतिपक्ष का कोई नेता नहीं है। आजादी के बाद उन्नीस सौ बावन से लेकर उन्नीस सौ उनहत्तर तक लोकसभा में कोई प्रतिपक्ष का नेता नहीं था। दस फीसदी की अनिवार्यता के चलते नौवीं और दसवीं लोकसभा में भी नेता प्रतिपक्ष का पद खाली रह गया था। Bureau report, Rajya Sabha TV.
और इसी के साथ यहाँ रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए।
नेहरू कप बोट रेस केरल के अलापुया में हर साल आयोजित होती है ये नौका दौड़, जिसमें शामिल होती है करीब 100 फीट लंबी सर्प आकृति की सजे धजे दर्जन भर नौकाएँ। हर नौका पर सवार होते हैं 100 चप्पू चालक, चार नाविक और 25 गायक। एक किलोमीटर की इस नौका दौड़ को देखने के लिए हर साल जुटते हैं लाखों देशी विदेशी दर्शक।
देखिए मेरे साथ देश देशांतर रात साढ़े आठ बजे सिर्फ Rajya Sabha TV पर।
हम सब मैं हम सब
अमूर्तन एक दर्शक को, एक श्रोता को, पाठक को आमंत्रित करता है कि वो उसमें शामिल हो। जितनी अमूर्त कलाएँ हैं वो अपने पाठक की, अपने दर्शक की, श्रोता का उसका सम्मान बहुत करती है। वो उसके कल्पना पे विश्वास करती है। वो आपको सारी चीज़ें किसी संदेश की तरह प्लेट पे रख के नहीं देती है, बल्कि आपसे भागीदारी की उम्मीद करती है। नमस्कार, मैं हूँ उदयन वाजपेयी। मुझसे मिलिए प्रोग्राम गुफ्तगू में।
सिर्फ Rajya Sabha TV पर।
ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। सूरत के एक इमारत में भीषण आग लगने से करीब 18 लोगों की मौत हो गई है और कई लोग घायल हो गए। फ़िलहाल आग पर काबू पा लिया गया है। दमकल विभाग की करीब 18 गाड़ियों ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। मौके पर मौजूद लोगों की माने तो तक्षशिला कॉम्प्लेक्स के दूसरी मंजिल पर कोचिंग क्लास चल रहा था। जिस वक्त इमारत में आग लगी, उस वक्त इमारत में काफ़ी लोग मौजूद थे। गुजरात के मुख्यमंत्री ने हादसे की जाँच के आदेश दिए हैं। उन्होंने मृतकों के परिजनों को चार चार लाख रुपए के मुआवजे का ऐलान किया है। हादसे पर दुख जताते हुए उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने कहा है कि सूरत में हुई अग्नि त्रासदी से स्तब्ध हूँ। मेधावी युवा छात्रों की अकाल मृत्यु से शोक संतप्त हूँ। दुख की इस घड़ी में शोकाकुल परिजनों के प्रति संवेदना व्यक्त करता हूँ। ईश्वर परिजनों को धैर्य दे और घायलों को शीघ्र स्वस्थ लाभ प्रदान करे। हादसे के बाद प्रधानमंत्री ने ट्वीट कर गहरा दुख जताया। उन्होंने कहा कि उनकी संवेदनाएँ पीड़ित परिवार के साथ हैं। प्रधानमंत्री ने घायलों के जल्दी स्वस्थ होने की कामना की। साथ ही गुजरात सरकार और स्थानीय प्रशासन को प्रभावित लोगों की हर संभव मदद करने को कहा है। सुप्रीम कोर्ट के चार नए जजों ने आज पद की शपथ ली है। चार जज बॉम्बे हाई कोर्ट के justice B R Gavai, Himachal high court के चीफ जस्टिस सूर्यकांत, झारखंड के चीफ जस्टिस अनिरुद्ध बोस और गुवाहाटी हाई कोर्ट के chief justice A S Bopanna, जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के तौर पर शपथ ली है। हाल ही में इन चारों की नियुक्ति को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने मंजूरी दी थी। इन चारों जजों ने के पद इकतीस हो गए हैं और इससे पहले 2014 में सभी पद भरे गए थे। जिन चार जजों की नियुक्ति हुई है, उनमें से दो जज ऐसे हैं जो आगे चलकर सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बन सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने 9 मई को फिर से जस्टिस अनिरुद्ध बोस और जस्टिस ए एस बोपन्ना को शीर्ष अदालत का जस्टिस बनाने की सिफारिश की थी। डीआरडीओ ने आज पोखरण फायरिंग रेंज में स्वदेशी तकनीक पर बने 500 किलोग्राम के इनर्शियली गाइडेड बम का सफल परीक्षण किया है। 30 किलोमीटर दूर से दागे गए बम ने लक्ष्य पर सबसे सटीक निशाना लगाया। कश्मीर घाटी से आतंकवाद के सफाये के मिशन में जुटे सुरक्षा बलों को बड़ी सफलता मिली है, जब दक्षिण कश्मीर के पुलवामा में सेना ने most wanted terrorist Zakir Musa को एक एनकाउंटर में मार गिराया। वो आतंकी संगठन अलकायदा से जुड़े अंसार गजावत उल हिंद का चीफ था। जाकिर मूसा को पुलवामा के उसी इलाके में मार गिराया गया है, जहाँ पे साल 2016 में सेना ने हिजबुल के कमांडर बुरहान वानी को ढेर किया था।
And that encounter has ended. In the encounter, one terrorist was killed who has been identified as Zakir Rashid Bhatt alias Zakir Musa, and uh, forces de-inducted uh, safely. Post-operation, the security scenario has been managed uh, well. There has not been any uh, law and order incident uh, reported uh, so far. Uh, there have been some uh, areas where reasonable there are restrictions imposed. Uh, besides that, uh, during the encounter, the operation was handled well. There is no collateral damage, and uh, the operation was concluded well. Arms and ammunitions were recovered.
Britain की प्रधानमंत्री थेरेसा मे ने अपने पद से इस्तीफे की घोषणा कर दी है। उन्होंने ब्रेग्जिट को लेकर अपने प्रदर्शन पर अफसोस जताया है। उन्होंने ऐलान किया है कि ब्रिटिश प्रधानमंत्री थेरेसा मे ने शुक्रवार को कहा कि वो अपना पद छोड़ने जा रही हैं और जल्द ही एक ऐसी प्रक्रिया शुरू होगी जो एक नए नेता को सत्ता में लेकर आएगी। उन्होंने कहा कि नया नेता शायद अधिक निर्णायक ढंग से ब्रेग्जिट तलाक समझौते के लिए काम करेगा। थेरेसा मे ने इस मौके पर कहा है कि वो 7 जून को कंजर्वेटिव पार्टी के नेता के रूप में अपना इस्तीफा सौंप देंगी।
Our politics may be under strain, but there is so much that is good about this country, so much to be proud of, so much to be optimistic about. I will shortly leave the job that it has been the honour of my life to hold. The second female Prime Minister, but certainly not the last. I do so with no ill will, but with enormous and enduring gratitude to have had the opportunity to serve the country I love.
भारतीय लोकतंत्र और यहाँ के चुनाव प्रणाली से विदेशी मीडिया भी खासा प्रभावित है। इस बार लोकसभा चुनाव 2019 को कवर करने के लिए विदेशों से कई जर्नलिस्ट भारत पहुँचे थे। हमने बात की लोकसभा चुनाव 2019 को कवर करने आए जिम्बाब्वे के जर्नलिस्ट थे और जाना इस पूरे चुनाव प्रक्रिया को लेकर उनका अनुभव। We have with us journalists from Zimbabwe Broadcasting Corporation. They covered Indian election 2019. We try to get their insight, their view, their perception about Indian election 2019.
Welcome to Rajya Sabha TV. Uh, I just want to know that you covered Indian election 2019. How and what did you feel about Indian election?
Oh, my name is Abigail Tembo. I'm a correspondent with the Zimbabwe Broadcasting Corporation, more specifically touching on, on the electronic uh, voting machines and the voter veri- verifiable papers. Uh, that's a milestone in as far as technology in voting is concerned.
If I ask about the Indian voters, so uh, what do you feel about Indian voters? Are they politically aware?
Hello, um, my name is Tafadzwa Washington Chigwedere. I'm a camera person with the Zimbabwe. Where even we interacted with them, you could see that um, there are people who are really uh, politically minded. There are people who are not forced to to, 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 to do things, but they are also, it shows there was uh, very big uh, voter education.
Uh, have you felt any factor, uh, any wave like Modi factor, Modi wave?
People were so much excited. People really know that they, they were talking, it was Modi, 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 Modi. It's, they were saying it's either Modi or nobody.
What did you feel? Uh, which factor prominent?
Political maturity. The political maturity that was shown by both the contestants and the voters, that is something that is commendable.
Uh, can you please tell me what is the difference between uh, Zimbabwean election and Indian election process?
The difference, there's quite remarkable differences. Uh, in India, uh, the level of uh, democracy is very high. Let's talk about the, the use of uh, the ICTs, the electronic voting system. It was uh, something which is highly commendable. Uh, Zimbabweans, and even not only Zimbabwe, maybe so many countries in Africa, mm. and even outside Africa, uh, they should maybe, I don't know how they do it, but they should interact more with the countries like India.
What you found very interesting in this election 2019, because you covered many places, you met many people, and uh, so what you uh, found interesting?
We are looking at, at, at a 109-year-old grandfather or grandmother coming to vote, and then there was that, that lone, that lone voter that deep in the mountain, you know, that person who went, and the fact that the government was willing to go and set up a voting station in, in that forest just for that, that one person shows that every vote counts. Just beautiful.
Thank you so much talking to us. Thank you. Thank you so much. और दिल्ली में All India Fine Arts and Craft Society की ओर से एक प्रदर्शनी लगाई गई है। इस प्रदर्शनी में विभिन्न राज्यों के 20 कलाकारों की कलाओं का प्रदर्शन किया गया। राज्यसभा सचिवालय के अतिरिक्त सचिव मुकुल पांडे ने अंदाजे रंग नाम की इस प्रदर्शनी का आज उद्घाटन किया।
I would like to congratulate and compliment uh, Madam Khan for organizing this wonderful event. In fact, uh, as I understand, you are providing a good platform for the young artists to showcase, to showcase their exhibits. You have chosen the word, the title of this uh, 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 exhibition very aptly. So many colors are there, and all the paintings which I have seen, they are really, really very wonderful.
इसमें हर तरह तरह की पेंटिंग्स हैं, हर पेंटिंग का अपना एक मैसेज है और कलाकार जो है अपनी जो पेंटिंग्स बनाता है वो बहुत ही दिल से बनाता है। तो उसके में हर मतलब पेंटिंग्स में एक बड़ा संदेश छुपा होता है। आप देखेंगे कि हर पेंटिंग में एक गहराई है।
और इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल मेरे साथ इतना ही, लेकिन Rajya Sabha TV आप देखते रहिए। दीजिए इजाजत, नमस्कार।